आपने आगे के वीडियो में देखा कि योग शब्द उसके आगे उपसर्ग लगाने से उसके अर्थ में परिवर्तन आ गया। उपसर्ग यानी कि ये आगे लगाए जाने वाले शब्द। अब आता है देश। तो देश शब्द के आगे कौन कौन से शब्द लगाए हैं? तो वी वी देश यानी कि पराया देश। दूसरा क्या लगाया? स्व। तो क्या बना? स्वदेश यानी कि अपनी मातृभूमि। दूसरा क्या लगाया गया? देश। देश के आगे क्या लगाया गया? उप। तो क्या बना? शिक्षा की बात बतलाना। दूसरा अनु। क्या बना? अनुदेश। क्या हुआ? संकेत दिखाना, पालन करना, निर्देश करना, कोई सा भी अर्थ निकलता है। इसका अर्थ क्या निकला? अनुदेश का संकेत यानी कि निर्देश देना, पालन करना। यह अब आपको तो समझ में आ गया होगा कि कौन-कौन से शब्द आप लगाएं तो उसको उपसर्ग कहते हैं। आगे लगाए जाने वाले शब्द, शब्द के आगे जो लगाते हैं वो क्या है? उपसर्ग। तो निम्नलिखित उपसर्ग को पढ़कर समझिए। तो आपकी बुक में, पाठ्य पुस्तक में पेज नंबर सिक्स पर ये लिखा है उपसर्ग, अर्थ और उदाहरण। पहला शब्द है, आपको समझ में आ गया कि आगे लगाए जाने वाले शब्द को उपसर्ग कहते हैं। तो आप कौन-कौन से उपसर्ग लगाएंगे वह यहाँ पे दिया गया है। ये शब्द दिए गए हैं अ, अन, क, और उसके बाजू में उसके अर्थ भी दिए गए हैं। कभी नहीं, निषेध यानी कि मना करना, रोकना, बाधा करना, इसका अर्थ ये होता है। तो उसके आगे ज्ञान है, उसके आगे क्या लगाया हमने? अ, तो क्या बना? अज्ञान। गम, तो उसके क्या लगाया? अ, अगम यानी कि न चलने वाला। अज्ञान यानी कि ज्ञान के बिना वाला व्यक्ति। अमर, मर के आगे क्या लगाया? अ, अमर। अछूत और अचूक। ये सारे शब्द कौन से शब्द? तो अ के जुड़ने पर ये सारे शब्द बने। तो कौन कौन से उपसर्ग आप लगाएंगे? तो अ, अन, क, कु, नी, पर, स, अध, दु, बिन, भर, चो। ये सारे शब्द आप उपसर्ग के तौर पर यहाँ पे लगा सकते हैं और उसके अर्थ यहाँ दिए गए हैं और कैसे बनाएंगे और उदाहरण के तौर पर भी यहाँ पे दिया गया है।
निम्नलिखित उपसर्गों के योग से तीन तीन शब्द बनाइए। तो आपको यहाँ दिया गया है चो, तो यहाँ कौन सा शब्द उपसर्ग एक दिया गया है, उसके क्या क्या शब्द बनेंगे? तो चौराहा, चौमासा, चौकोर और चार भाई। दूसरा कौन सा? तो बिन, तो बिन का शब्द क्या बना यहाँ? बिन बात, बिन ब्याहा, बिन मांगे, बिन कहे। पर, तो पर यानी कि पराया, दूसरा, दूसरी पीढ़ी का, तो क्या बना? परदेश, परलोक, परदादा, पर पोता। अन, तो अन शब्द का क्या यहाँ बना? अन, तो अनपढ़, अनहोनी, अनजान, अनमोल। चौथा शब्द, सॉरी पांचवा शब्द अध, यानी कि आधा, अध पका, अध मरा, अजला અને अध खिला। तो ये सब आपको अपनी नोटबुक में लिखना है। क्या लिखना है? ये सारे उपसर्ग, ये अर्थ भी लिखने हैं, ये उपसर्ग कौन कौन से जोड़े जाएंगे वह भी लिखना है, उस, उसके उदाहरण भी लिखने हैं।